यह जो चैप्टर का नाम है वह है SUPER SENSES. तो कुछ विशिष्ट सेंस, कुछ विशिष्ट ज्ञान। Has this ever happened to you? क्या आपके साथ ऐसा कभी हुआ? अब देखते हैं क्या। You were eating in the playground and eagle flew down and took away your roti. तो कभी आप कहीं खा रहे हो और एक ईगल आया और नीचे उतर के आपका रोटी लेकर के भाग गया। क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ? You dropped something sweet on the ground and within minutes many ants collected around it. आपने थोड़ा सा कुछ मीठा ज़मीन पर गिराया और कुछ ही मिनटों में वहाँ पर चींटी आ गए, बहुत सारे चींटी आ गए। As you walked softly past sleeping dogs, it ears its ears shot up at once. तो जब आप किसी सोए हुए कुत्ते के बगल से काफ़ी धीरे धीरे पैर चलते हो तब भी उसका नींदों का खुल जाना, उसका जा जग जाना, क्या कभी ऐसा हुआ आपके साथ? Why does it happen? Think and tell. ऐसा क्यों होता है? सोचिए और बताएं। Animals also have different senses. They can sense, they can see, hear, taste, smell and feel. Some animals can see their prey from far away. Some can hear even the faintest sound. Some animals can find their friends by their smell. The animal world is full of examples of amazing senses. तो जानवरों में भी विभिन्न प्रकार के सेंस होते हैं। वो देखते हैं, सुनते हैं, स्वाद लेते हैं, सूंघते हैं और महसूस भी करते हैं। कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो अपने शिकार को काफ़ी दूर से देख पाते हैं। कुछ ऐसे एनिमल हैं जो बहुत ही महीन, काफ़ी धीमी आवाज़ को भी सुन पाते हैं। कुछ ऐसे एनिमल हैं जो अपने दोस्तों को कई किलोमीटर या काफ़ी दूर से भी सुगंध से पहचान लेते हैं। तो एनिमल, ये जो जानवर का संसार है जो बहुत आश्चर्य आश्चर्यों से भरा हुआ है। How does the ant recognize a friend? एक चींटी अपने दोस्त को या अपने साथी को वो कैसे पहचानता है? An ant was going along on the ground. It saw a group of ants coming from the other side. The first ant quickly come back to its hole. The ant guarding the hole recognized it and let it in. तो एक चींटी जो ज़मीन पर जा रहा था वो देखता है कि एक दूसरे चींटियों का ग्रुप आ रहा है उसकी तरफ, दूसरे साइड से। तो उसमें इसके ग्रुप का जो पहला चींटी है वो जा कर के और अपने होल के गेट पर गार्डिंग का काम करता है। वो गार्ड की तरह खड़ा हो जाता है और तब ये देखता है कि कौन सी चींटी इसके इसके ग्रुप का है, कौन सी इसके ग्रुप का नहीं है, और उसको पहचान करके तब उसे अंदर आने देता है।
तो चींटी भी अपने साथी को, अपने फ्रेंड को पहचानता है। Think and tell, how did the ant know that the other ants were not from this group? तो चींटी कैसे जानता है कि दूसरे चींटी इसके ग्रुप से नहीं है? How did the guard ant recognize this ant? और जो गार्ड एंट है, जो रक्षक है, गार्ड की तरह जो खड़ा होता है दरबार पर, वो कैसे पहचानता है चींटियों को? Try this and write. चलिए इन्हें आप छोड़े कि कुछ शुगर या जैगरी या कुछ भी स्वीट मीठी चीज़ें ज़मीन पर गिरानी है और देखना है कि उस स्थान पर चींटी कितने देर में आती है और क्या एक चींटी एक बार में आता है या पूरे, पूरा उसका ग्रुप ही एक साथ में आता है। फिर उस भोजन, गिरे हुए जो भोजन है उसके साथ चींटी क्या करता है, उसके बाद वो चींटी यहाँ के बाद कहाँ जाती है और क्या वो एक सीधी लाइन में या एक लाइन में वो चलती है या फिर जैक जिग जैग जैसे तैसे कुछ इधर जा रही है कुछ उधर जा रही है, ऐसे चलती है। तो इन्हें आपको नोटिस करना है और बताना है। Now carefully without harming the ants block their path for a while with a pencil. Now observe how do the ants move. तो सावधानीपूर्वक बिना किसी चींटियों को नुकसान किए हुए उनके रास्ते पर एक पेंसिल रख दें और तब देखें कि वो अब क्या करते हैं। चींटी तो लाइन में ही चलते रहते हैं, तो उनके जो रास्ता है उस पर एक पेंसिल रख दे और तब देखें कि वो अब कैसे मूव करता है, किस तरफ वो जाता है। Many years ago, a scientist did many experiments like this. He found out that as the ants move, they leave a smell on the ground. The other ants follow the smell to find the way. वर्षों पहले वैज्ञानिकों ने एक एक्सपेरिमेंट किया कि कैसे एक चींटी उसको फॉलो करता है, कैसे अपने रास्ते को पहचानता है। तो यह बता दो कि वो जब भी चलता है तो अपने जहाँ भी चलता है तो ज़मीन पर एक प्रकार का स्मेल छोड़ जाता है, एक महक, एक सुगंध छोड़ जाता है। और जो दूसरे चींटी है वो इसी महक, इसी सुगंध को फॉलो करते हुए और उसी रास्ते से वो रास्ता खोजती है। Now you can guess why the ants behaved like that when you block their path. अब आप समझ सकते हैं कि जब उसके रास्ते को हम ब्लॉक करते हैं, रोक देते हैं, तो वो क्यों उस तरह से बिहेव करती है, इधर उधर भटकने लगती है। Some male insects can recognize their females by their smell. तो कुछ जो मेल इंसेक्ट है, कुछ जो पुरुष इंसेक्ट है, वो अपने स्त्रियों को, अपने फीमेल्स को सुगंध से पहचान लेती है। Have you ever been troubled by mosquitoes? Just think how do they know where you are. क्या आपको अभी मच्छरों ने परेशान किया है? यदि हाँ तो आप ये बताएँ कि मच्छर कैसे ये समझ जाते हैं कि आप यहाँ हैं, वो आपको कैसे पहचानते हैं। Mosquitoes can find you by the smell of your body. They also find you by the smell of the sole of your feet and the heat of your body.
तो मच्छर आपके जो बॉडी का स्मेल है, बॉडी से जो एक प्रकार की गंध आ रही है, जो एक जो भी हो गंध आ रही है, उसी से ये पहचानता है। वो आपके तलवे, जो पैर का जो तलवा है, उसके सुगंध से भी आपको पहचानता है, आपके बॉडी के हीट से, आपके बॉडी के गर्मी से भी वो आपको पहचानता है। I am a silkworm, I can find my female worm by many kilometres away by her smell. तो ये है सिल्क वर्म जिससे हमें रेशम मिलता है, सिल्क मिलता है। तो सिल्क वर्म से सिल्क मिलता है और ये एक ऐसा इंसेक्ट है जो अपने फीमेल को, अपने स्त्री जो इस, इस होगा, इसको ये बहुत किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है उसके सुगंध से। Have you seen a dog sniffing here and there? What do you think it is trying to smell? तो आपने कभी कुत्ते को देखा है स्निफिंग करते हुए यहाँ वहाँ, स्निफिंग में सूंघते हुए, ये क्या, ये क्या सूंघने की कोशिश करता है? Dogs mark out their own area on the road. They can make out if another dog has come into their area by the smell of its urine or potty. तो कुत्ते जो हैं वो अपने एरिया में, अपने क्षेत्र को घेर कर रखते हैं। वो यूरिन, यूरिन कहते हैं मूत्र को और पॉटी कहते हैं लेटरिन को। तो ये इसी तरह से, इसी दोनों से वो अपने चिन्ह को, अपने क्षेत्र को मार्क करके रखते हैं और दूसरे कुत्ते जब इसके एरिया में आएंगे तो इसकी पहचान, अ, वो ऐसे ही करते हैं। इसी से वो पता करते हैं कि वो कोई दूसरा डॉग उसके एरिया में आया है। Why so? अब यहाँ है why so. Today Rajni had to go out for some important work. She had to leave her 6 months old son Deepak with her sister Sushila. Sushila also had a baby of the same age. It was funny that both the babies did potty at the same time. She happily cleaned her daughter, but when she was cleaning her sister's son Deepak, she covered her nose with her dupatta. तो रजनी को किसी काम से बाहर जाना था, तो वह अपने छः महीने के बेटे दीपक को अपने बहन सुशीला के साथ छोड़ जाती है। सुशीला को भी एक छोटे से उसी एज का छः महीने का ही एक छोटा बच्चा है। और एक बार क्या होता है, इस फनी ही समझो कि दोनों बच्चे एक ही साथ पॉटी कर देते हैं, that means latrine कर देते हैं। तो वह खुशी खुशी अपने बच्चों के, अपने जो बेटी थी उसके वह साफ़ कर लेती है, सफाई कर देती है। और जब उसके बहन की बेटी की बेटा को साफ़ करती है तो वह अपने नाक को दुपट्टे से ढकती है।
ऐसा क्यों हुआ? चलिए आगे let's see. Write the name of the bird which has eyes in front of its head like in humans. तो एक ऐसे बर्ड का नाम बताएँ जिसकी आँखें मानव की तरह सामने होती है। Write the names of some birds which have eyes on either side of the head. This is the size of size of their eyes as compared to the size of their head. What is the size? तो <clears throat> कुछ चिड़िया के नाम लिखिए जिसकी आँखें दोनों साइड होती है, उसका सर के दोनों साइड आँखें होती हैं और उसके जो सर है उसकी तुलना में उसके आँखों का साइज क्या है, आँखों का आकार क्या है। Most of the birds have their eyes on the either side of the head. Their eyes can focus on two different things at the same at a time. When they look straight ahead, both their eyes focus on the same object. You must have seen birds moving their neck very often. Do you know why? In most of the birds' eyes are fixed and cannot move, so birds have to turn their heads to see around. अधिकांश जो चिड़िया हैं उनकी आँखें दोनों तरफ से होती हैं, एक इस साइड में दाएँ साइड में और एक बाएँ साइड में। ये नहीं कि वो सामने सामने मानव की तरह हो, इंसानों की तरह हो। तो इससे क्या होता है कि वो काफ़ी दूर देख पाते हैं, काफ़ी दूर नहीं काफ़ी बड़े स्थान को देख पाते हैं। हम अपने सामने ही देख पाते हैं और वो सामने के साथ साथ दोनों साइड भी देख पाते हैं। और आप चिड़ियों को देखे होंगे कि वो अपना सर जल्दी जल्दी घुमाती रहती है, वेरी ऑफन प्रायः घुमाती रहती है सर। क्यों? क्योंकि उनकी आँखें नहीं घूमती है। हमारी आँखें घूमती है, हम अभी यहाँ देख रहे हैं, चाहे तो बिना सर को घुमाए हम कहीं अलग भी देख पाते हैं, लेकिन चिड़ियों के साथ ऐसा नहीं होता है। उन्हें अलग देखने के लिए अपना सर ही घुमाना पड़ेगा और इसलिए चिड़िया हमेशा अपने सर को मूव करती रहती है, घुमाती रहती है। Looking with one or both eyes, एक आँखों से और दोनों आँखों से देखना। Close your right eye or cover it with your hand. Tell your friend to stand you to your right at the same distance and ask him to do some actions, wave hand, shake, etcetera. Could you see your, uh, could you see your friend's action without moving your neck? Now try to look your friend's action with both your eyes, but open but without moving your neck. What were the difference on looking with one or both eyes? तो अपनी एक आंखों को बंद कर ले और अपने मित्रों को कहें कि वो किसी भी तरह से वेव हैंड करे, शेक हैंड करे और आप उन्हें देखें। फिर आप दोनों आंखों से देखें, देखें आपको क्या फ़र्क दिखता है। अपने विदाउट मूविंग your नेक, अपने बिना नेक को घुमाए हुए देखें तो इनसे क्या फ़र्क पड़ता है इन्हें।
देखें। Now toss a small ball or a coin and try to catch it. Try this with both your eyes open. Then close one eye and try to catch it. When was it easier to catch? तो एक स्मॉल बॉल या कॉइन को टॉस करें, उछाले और तब उन्हें एक आंख से देखते हुए कैच करने की कोशिश करें और फिर दोनों आंख से देखते हुए कैच करने की कोशिश करें। देखें कि वो कैसे आसान है। Imagine how to how it would be to have your eyes in place of your ears. What would you be able to do then which you cannot do now? तो आप इस तरह से इमेजिन करें, कल्पना करें कि जहाँ आपके कान है वहाँ पर आपकी आँखें होती तो, तो आप क्या करने में सक्षम होते जो अभी नहीं कर पाते हैं। ये आप कल्पना करें और बताएं ही, बहुत अच्छा सा सवाल है कि अगर आपके कान के स्थान पर आपकी आंखें होती तो आप क्या करने में सक्षम होते जो अभी आप नहीं कर पा रहे हैं। Some birds like kites, eagles, vultures can see four times as far as we can. These birds can see things from a distance of 8 meters what we have see what we can see from a distance of 2 meters. तो कुछ चिड़िया है जैसे काइट्स है, ईगल्स है, वल्चर्स हैं, वो हम लोगों की तुलना में चार गुना दूरी से भी देख सकती है। हम जिन्हें आठ मीटर की दूरी से देखते हैं, हम जिन्हें दो मीटर की दूरी से देख पाएंगे स्पष्ट, वो इन्हें आठ मीटर की दूरी से भी देख पाते हैं। तो इनकी आंखें काफ़ी तेज़ होती है। Now you can guess from what distance can an eagle in the sky can see a roti on the ground. अब आप सोच सकते हैं कि क्यों ऐसा होता है कि कोई बच्चा अगर कहीं पर रोटी लेकर के बैठा हुआ है तो एक ईगल काफ़ी ऊंचा से उसको देख कर और आकर रोटी लेकर भाग जाता है। कैसे? Do animals see colours? क्या जानवरों को रंग दिखता है? Animals can not see as many colours as we can see. How things in these pictures will seen by some animals. तो जानवर उतने रंग नहीं देखते हैं जितना हम देख पाते हैं। अब यहाँ चित्र में देखें कि किस एनिमल को कैसा दिखता है। तो सबसे पहले मानव है, जो मानव इस तरह से फर्स्ट पिक्चर जो मानव को दिखता है, सेकंड पिक्चर जो चिड़ियों को दिखता है, थर्ड जो डॉग को दिखता है और फोर्थ है जो कोई चूहा है तो इसे दिखता है। देखिए मानव को रंगीन दिख रहा है, चिड़िया को रंगीन दिख रहा है रेड कलर, लेकिन डॉग को सिर्फ हरा और वाइट दिख रहा है, उसे रेड कलर नहीं दिख रहा है। और ये जो चूहा है, रैट है, उसे सिर्फ ब्लैक एंड वाइट दिख रहा है। It is believed that animals that are awake in the daytime can see some colors. Those animals that are awake at night can see only can see things only in black and white colors. तो ऐसा माना जाता है कि जो एनिमल डे टाइम में जगे होते हैं वो कुछ कलर देखते हैं, उन्हें कुछ कलर दिखाई पड़ता है, लेकिन वो जानवर जो रात के समय जगते हैं, जो रात्रिचर होते हैं, उन्हें सिर्फ काला और उजला रंग ही दिखता है।
तो अब आप बताएं कि उल्लू को एक सेब किस कलर का दिखेगा? निसंदेह वो काला दिखेगा उसे, क्योंकि उल्लू रात्रिचर है, वो रात में निकलता है। Sharp ear. In class 4 you have read that we can not easily see birds ear. Their ears are small holes covered with feathers. तो क्लास 4 में आप लोगों ने पढ़ा है कि इन चिड़ियों का कान को हम लोग नहीं देख सकते हैं, उनकी कान एकदम छोटे से होल जैसा होता है बस, और वो भी उनके फेदर्स से, उनके जो पंख है उनसे ढके होते हैं। Try this, try this. चलिए ये भी छोड़ देते हैं, अब आगे देखते हैं। High up on a tree a langur warns their others of danger like a tiger leopard. तो लंगूर जब ऊपर में होता है, हाई अप, वो दूसरे लियो दूसरों को क्या करता है, वार्न करता है कि कोई टाइगर है, कोई लियोपार्ड है। The langur does this by making a special warning call. तो लंगूर क्या करता है, एक स्पेशल वार्निंग कॉल, एक स्पेशल खास तरह की आवाज़ें निकालता है। Birds also give alarms calls to warn about the danger. Some birds even have their sound for difficult kinds of danger. For example, there is a different warning call if the enemy is coming from the sky or if the enemy is on the ground. तो चिड़िया भी इसी तरह की अलार्म कॉल्स देती है, वो उन्हें अलग तरह से आवाज़ें निकालती है जब कोई ख़तरा आने वाला होता है। और मछलियाँ जो है वो इलेक्ट्रिक सिग्नल्स के रूप में, विद्युत के रूप में वो अपना सिग्नल देती है खतरा के लिए। Some animals start behaving in different way when an earthquake or storm is about to come. People who live in forest can observe such behaviour of animals come to know of the danger. तो कुछ ए, जानवर हैं जो खतरा के समय, जैसे अर्थक्वेक, भूकंप या फिर आंधी तूफान आने वाले हैं, तो उस तरफ से वो अलग तरह से ही बिहेव करते हैं, अलग सा आचरण करते हैं। और ये जो जंगलों में रहने वाले लोग हैं वैसे ऑब्जर्व कर पाएंगे, देख पाएंगे। Dolphins also make different sounds to give message to each other. Scientists believe that many animals have a special language of their own. तो डॉल्फिन भी अलग तरह से मैसेज देती है, बताती है, अलग तरह की आवाज़ें उत्पन्न करती है। तो साइंटिस्ट अपना ऐसा मानते हैं कि सभी जानवर हैं उनका अपना अलग-अलग भाषा होता है, जानवरों की अलग भाषा होती है। Say it with sound. Just like birds and dolphins, you can also make your own language of sounds by for giving message. Remember, you have to talk your friends with only sounds and no words. How and when will you need to give an alarm call? For example, when the teacher is coming to the classroom.
तो से तो केवल साउंड से आप कहीं बात करके देखें, बिना शब्दों के सिर्फ साउंड से कि इस तरह की साउंड जब करे तो टीचर आने वाले हैं, इस तरह की साउंड करे तो स्टैंड अप होना है, इस तरह से आप ऐसा कभी करें, आप ऐसा देखें। Some animals go into sleeping waking. Some animals go into a long deep sleep in certain seasons, then they are not seen for many month. कुछ जानवर ऐसे हैं जो लंबे समय तक काफ़ी गहरे निद्रा में एक निश्चित मौसम में सो जाते हैं, तब वो कुछ महीनों तक नहीं दिखते हैं। Have you notice that during the cold season you can not see any lizard in the house? Where do you think they have gone? क्या आपने ऐसा नोटिस किया है कि ठंड के मौसम में छिपकली नहीं दिखती है? आप क्या सोचते हैं वो कहाँ चला गया होगा? Sloth. It is look like a bear but it is not, it is a sloth. यह देखने में भालू जैसा है लेकिन यह स्लॉथ है, भालू नहीं है। It spends almost seventeen hours a day sleeping while hanging upside down on a tree branch. तो यह प्रायः दिन के सत्रह घंटों में यह सोता है और वह भी पेड़ की डाल से चिपके हुए और लटके हुए। The sloth eats the leaves of the same tree on which it lives. It hardly needs anything else. When it has eaten enough leaves from the tree, it moves to the nearby tree. तो ये क्या करता है कि <clears throat> ये जिस पर रहता है, जिस पेड़ पर यह रहता है, उसी पेड़ का पत्ता खाता है ये, और उसे छोड़कर इसे और कुछ नहीं चाहिए। और जब ये सब कुछ उस पेड़ के पत्त अधिकांश पत्तों को खा लेता है तो यह नियर बाय जो उसके करीब के दूसरे पेड़ हैं उस पर चले जाते हैं। Sloths lives for about forty years and in that time they move around only eight trees. Once a week it comes down from the tree to relieve itself. तो स्लॉथ लगभग चालीस वर्षों तक जीता है और उस समय में, उतने समय में ये करीब आठ पेड़ों पर चढ़ता है, आठ पेड़ों तक जाता है और वंस ए वीक, एक सप्ताह में एक ही बार ये कभी खुद के आराम के लिए नीचे उतरता है। Given here the sleeping time of some animals, write below each picture for how many hours a day that animal sleeps. यहाँ देखें, ये जो काऊ है, काऊ 24 आवर्स में कितना है, दो घंटे, दो घंटे सोता है ट्वेल्व में, three four five six seven eight nine, दो घंटे ये ट्वेल्व में तीन घंटे। बारह में तीन घंटे सोते हैं, ये बारह में एक घंटे सोते हैं और कैट है ये बारह में छः घंटे सोते हैं। When you see different animals, do you have any question about them? Make a list of ten such questions. तो क्या आप विभिन्न तरह के जानवरों को देखते हैं? क्या आपके मन में कोई क्वेश्चन है? तो ऐसे क्वेश्चनों का आप लिखें। A tiger can see six times better at night than most of us. तो हम लोगों की तुलना में जो बाघ होता है वो दस गुना अच्छा लिखता है, दस छः गुना अच्छा दिखता है रात में, देख पाता है। दूसरा है the tiger's whiskers are very sensitive and can sense the movement of vibrations in air. They help the tiger to move in the dark and find its prey. तो बाघ की जो मूछें होती हैं, विस्कर्स होते हैं, वो काफ़ी सेंसिटिव होते हैं और वो हवाओं में जो मूवमेंट है, हवा में जो वाइब्रेशन है, उन्हें भी ये परख पाते हैं और इस तरह से ये अंधेरे में भी चल पाते हैं और अपने शिकार को ढूंढ पाते हैं। A tiger's sense of hearing is so sharp that it can make out the difference between the rustling of leaves and the sound that animal moving on the grass. The ear of the tiger can move in different directions and this helps to catch the sound from all around. तो बाघ की जो सेंस ऑफ हियरिंग है, सुनने की जो श्रवण शक्ति है, वो काफ़ी तीव्र होती है, काफ़ी शार्प होता है। वह घास पर जो सरसराहट होगी हवाओं से उन्हें, और वहाँ पर जो कोई एनिमल घास पर चल रहा होगा उन्हें ये अच्छी तरह से परख पाते हैं। बाघ की जो कान होते हैं वो मूव कर पाते हैं अलग अलग दिशाओं में ताकि ये आसानी से सुन सकें। Tigers make different sounds for different purpose like when it is angry or to call out to a tigress. It can also roar or snarl. Its roar can be heard up to three kilometers away. बाघ अलग अलग स्थितियों में अलग अलग तरह से आवाज़ें निकालते हैं। जैसे जब वो गुस्सा हो तो अलग, और जब उसे टिग्रेस को बुलाना हो, बाघिन को बुलाना हो तो अलग तरह की आवाज़ें निकालते हैं। और जब ये रोअर करता हो तब, दहाड़ता हो तब इसकी आवाज़ें तीन किलोमीटर तक सुनी जा सकती है। Each tiger has its own area which may cover several kilometers. Tigers mark their area with their urine. तो टाइगर का अपना एक क्षेत्र होता है जो कि कुछ किलोमीटर्स तक का होता है और ये भी अपने एरिया को यूरिन से, मूत्र से घेर कर रखते हैं। A tiger can at once come to know if there is another tiger in its area by the smell of the urine. A tiger will avoid going into another tiger's area. तो एक टाइगर अपने एरिया में दूसरे टाइगर के आने का पता उसके मूत्र के गंध से लगाता है और जो भी टाइगर है वो दूसरे टाइगर के एरिया में नहीं जाना चाहेगा, वो नहीं जाएगा।
A tiger is one of the most alert animal. Tiger जो बाघ है वो बहुत ही अलर्ट एनिमल होता है, काफ़ी सक्रिय एनिमल होता है और फिर भी आज बाघ खतरे में है, उसके जीवन खतरे में है। What do you think are some of the dangers to tigers in the jungle? आप क्या सोचते हैं कि बाघों के लिए खतरा क्या है जंगल में? Can human being also be a threat to animals? How? क्या मानव भी जानवरों के लिए थ्रेट है, भयानक है? कैसे? Do you know that today many animals are killed and their parts are sold? क्या आप जानते हैं कि आज बहुत सारे एनिमल्स मारे जाते हैं और उनके शरीर के अंगों को, उनके हड्डियों को बेचा जाता है? Elephants are killed for their tusks, rhinoceros for its horn, tigers, crocodiles and snakes for their skins. Most musk deer are killed just to make a little scent from its musk. People who kill animals are called hunters and poachers. क्या आप जानते हैं कि बहुत सारे एनिमल्स आजकल मारे जा रहे हैं? हाथियों को उनके टस्क के लिए, उनके जो दांत होते हैं बाहर निकले उनके लिए, राइनोसेरस को उनके सींग के लिए, बाघ, मगरमच्छ और सांप को उनके चमड़े के लिए, मस्क डियर को उनसे सेंट बनाने के लिए, जानवर मारने वाले इंसानों को हंटर्स कहते हैं। The number of tigers and many other animals in our country is reducing. There is a danger that some of them will soon disappear. To protect the animals, our government has made some forests as protected areas. Some of them are in Jim Corbett National Park in Uttarakhand and Ghana in Bharatpur district of Rajasthan. In these areas, nobody can hunt animals or destroy the jungle. तो बाघ और इस तरह के कुछ जानवरों की संख्या काफ़ी घटती जा रही है, उनका जीवन खतरे में है, वो जल्द ही पूरी तरह से विलुप्त हो जाएंगे। तो इन्हें बचाने के लिए सरकार ने कुछ जंगलों को उन्हीं के लिए छोड़ दिया है, जिसमें है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो उत्तराखंड में है और घाना जो राजस्थान में है। That's all. यहाँ पर एक प्रोजेक्ट दिया हुआ है। Let's make a paper dog. एक पेपर डॉग बनाएं। ये कट करके मोड़ के बनाना है।